हमारे साथ साझा कीजिए आपके अनुभव जब आप पहली बार मुंबई आए bollywood mein kaam करने के सपने लेकर।
आप मुंबई जा रहे हैं, तो पहले लड़ झगड़ के मतलब तैयार तो कर लिया, लेकिन फाइनली जब उन्होंने कहा ठीक है आप चले जाओ, जब चले तो कहा तो यकीन मानिए वो 24 घंटे ना बड़े वो थे कि ठीक है आप कह तो दिया, लेकिन हकीकत बात तो यही है कि वहां जाऊंगा कहाँ, वहां करूंगा क्या, वहां होगा क्या।
जी। जी।
आज जो इंटरनेट है वो 2000 में नहीं था।
जी।
आज जो, जो इंटरनेट की पावर है या इस इंडस्ट्री के बारे में जितना, जैसे छोटे-छोटे वर्कशॉप्स आज की डेट में बहुत हो रहे हैं, उस वक्त पे नहीं था। उस वक्त पे खाली अपने को इतना पता था कि एनएसडी होता है, एफटीआईआई होता है, और अगर आप, आप, आप अपने आप को भी एक्सप्लोर करना था हमें कि मैं, क्योंकि एक्टिंग भी करता था, राइटिंग भी कर रहा था, डायरेक्शन भी था, तो मैं एक्चुअली मैं क्या बनूंगा, मैं क्या एक्टर बनूंगा, मैं क्या डायरेक्टर बनूंगा, मैं राइटर बनूंगा, तो और मैं बनूंगा कैसे और मुझे सिखाएगा कौन।
जी।
जो मुझे लगता है कि एक अच्छी बात थी हमारे लिए वो ये थी कि एक बात वहां पे बहुत क्लियर थी कि मुझे कोई ना कोई गुरु चाहिए। मतलब मैं जहां खड़ा हूं आज, आ, मुझे ये, ये गलतफहमी कतई नहीं थी कि मैं जाऊंगा और झंडे फाड़ दूंगा, गाड़ दूंगा, ये कर दूंगा, आग लगा दूंगा, ऐसा कुछ नहीं था।
जी, जी, जी।
मुझे एक बात यह था कि आ, मैं ना बहुत कंफ्यूज्ड हूँ और मुझे बहुत कुछ सीखना है। तो पहले मैंने जो शुरुआत करी वो गुरु ढूंढने की करी, आके काम मांगने की शुरुआत नहीं करी, गुरु ढूंढने की पहले शुरुआत करी कि मुझे कौन लोग सिखा सकते हैं। और जो कहते हैं ना जहां चाह वहां राह, तो थोड़ी सी दिक्कत हुई, थोड़ी परेशानियां हुई। कई बार लोगों ने कहा कि ठीक है मैं फला इससे मिला दूंगा, मुझे इतने पैसे दे दो। किसी ने कहा कि आ, मुझे ये पार्टी करा दो, मैं इससे मिला दूंगा, इसका नंबर दे दूंगा, इससे ये करा दूंगा। तो ऐसे कई सारे चिट फंड फ्रॉड ये सब जो सबके साथ होते हैं, हमारे साथ भी हुआ।
हुँ, हुँ।
और लेकिन दो तीन साल बड़े तकलीफदायक थे कि जहां पता ही नहीं चल पा रहा था। और एक टाइम ऐसा था कि जहां आप ना आगे जा सकते हैं ना पीछे जा सकते हैं, क्योंकि हम गुरु की तलाश में थे, वो मिल नहीं रहे थे, और पीछे आप जा नहीं सकते क्योंकि आपने घर वालों से आप बाकी सब इतना लड़के आए हो, वापस आप जा नहीं सकते, तो अब आप करोगे क्या।
जी। हुँ। हुँ।
और इनिशियली घर वाले सपोर्ट भी कर रहे थे, लेकिन वो भी कब तक करें, क्योंकि एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली है, आर्मी में है पापा, तो वो भी कितना पैसा भेजें। तो दो ढाई साल तक उन्होंने पैसा भेजा, उसके बाद उन्होंने भी हाथ जोड़ लिए कि भाई ये पैसा आप देख लो, अभी आपको जो करना है।
जी।
लेकिन क्या हुआ, क्योंकि एक चीज़ बहुत क्लियर थी कि गुरु वाला जो मैटर था, तो इस बीच में कुछ ना कुछ लोग ऐसे, जब आप गुरु की तलाश में जाते हैं तो आपको गुरु मिल ही जाते हैं फिर। तो फिर धीरे-धीरे किसी की जान पहचान से वाया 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 घूमते घूमते एक आध लोग मिल गए। फिर किसी ने थोड़ा सा बताया कि आपके अंदर ये अच्छी बात है, फिर किसी ने बताया कि आपके अंदर ये अच्छी बात है। तो इस बीच में हमें पता चला कि कास्टिंग डायरेक्टर एक ऐसी पोस्ट है जहाँ के लिए मैं बेस्ट, जो कहते हैं ना कि खुद के लिए बेस्ट सूटेबल बना हूँ, जो मुझे लगता है कि मैं यहाँ पे बेस्ट कर सकता हूँ।
हम्म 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 हम्म।
तो फिर यहाँ से कास्टिंग की जर्नी शुरू हुई। वहाँ पे भी थोड़ी सी तकलीफें रही, वो डिटेल में फिर कभी जाएँगे क्योंकि इतना समय यहाँ पे है नहीं।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।